दोस्तों नमस्कार हमें इस बात पर गर्व है कि हम विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्रे में रहते हैं और यहां के मतदातक रुप में पंजिक्रित हैं लेकिन अगर हमारी प्रविष्टियां गलत हैं तो यह अच्छी बात नहीं है वो मदाता सोची healthy नहीं है तो हमें पर्यास करना चाहिए हमें चाहिए कि हम उन प्रविष्टियों को ठीक करा ले तो अगर आपका नाम या कोई और प्रविष्टियां अगर गलत हैं मदाता सोची में तो आप उसे ठीक करा लें प्रपत्र आर्ट को भरके तो परपत्र आर्ट आप आसलिए कहा और परपत्र आप को और आशान कर दिया है पहले परपत्र आर्ट को हम भरा करते थे प्रविष्टियों के सुधि करने के लिए लेकिन इसमें और भी चीजों को एड्ट किया गया है क्या एट क्या गया है हम देखेंगे सिलसिले बाठंग से सुरू करते हैं एकदम सुरू से और सिखते हैं फॉर्म 8 को फढ़ना आप इस फॉर्म को देखें फॉर्म 8 आपका SI होगा इसमें देखें सिवा में निर्वाचक रिष्टी करन ओफिसर और आपको उस विधान सभा का शंख्या और नाम लिखतेना है तो मैं एक्जाम्बल ले रहा था सिा मरिया विधान सभा का चारिखंड में हैं जो să क्षंख्या और छब्षे आप यहां पर इस घर के अंदर 26 लिख दें और नाम में सिमर्या लिख्या तो वैसे छहां पर विधान सभा नहीं होता है उनका संख्य और नाम लिखना दाश्ट की चारखन्य विधान सभा है तो यहां पर इसकी जरुवत नहीं है आगे बढ़ते हैं आप देखें आवेदा का नाम इसे थोड़ा सा हम जूम करते हैं तो आपको देखने में आशानी होगी के यहां पर आपको आवेदक ख़ें तो आपको अपना नाम लिकना होगा आप KYS कुमार में इसके बाद आपको EPIC संख्या जो होता है जो मद्दाता पचान पत्र संख्या जोसे आप करें आप उस संख्या को यहाँ पर नोट कर लें उसके बाद आप आधार प्रस्थूत कर रहे हैं तो कपर तिक करें और अपना आधार संख्या जो की 12 अंकों का होता है अगर आपके पास आधार नहीं है तो आप खामेटिक करें और इसका मतलब है कि आपके पास आधार नहीं है आप अधार प्रस्तूत नहीं कर सकते आगे बढ़ते हैं देखते हैं आगे आपसे मोबाइल नमबर की दिमांड की साथी है तो अगर आपके पस अपना मोबाइल है तो आप उस मोबाइल नमबर को यहाँ पर लिख दे और अगर आपके पस अपना मोबाइल नमबर नहीं है तो अपने नातेदार का जो आपके पित आइडी नहीं है तो अपने रिस्तेधार के में से किसी एक का इमिल आइडी यहां पर लिखते हैं आगे देखें आगे क्या करता है यहां आगे करता है कि अगर आप हुहां से कहीं और shift करके हैं है कि उसके सब्लूरक से आजए तो एक पर टीक करें हो यहांटी कर लें अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो परिष्टियां ऒर्थमान मदाता पाचान पत्रे ये awakgis फाह गे गई है कुछ गलतियां उसमें हैं और आप उसे सुधार करना चाहते हैं तो तो हो गया हो तो और आप चाहते हैं कि आपको नया मताता पाचान पत्र मिल जाए उसके बदले में तो आप तीन नमबर को टीक करेंगे और अगर आप दिव्यांग है और यह चीज वोट लिस्ट में डिनोट नहीं है और आप चाहते हैं कि मत दाता सोची में आपकी दिव्यांगता को वहां पर दर्ज किया जाए तो आप चार नंबर को टिक करेंगे चारों से कोई होगा तो यहां पर उसका डिटेल्स भरा चाना है आप देख लें इसमें कहा रहा है कि आपने निवास से अस्थानमत्रन कर लिया है और आप रोद कर रहे हैं कि जो पूर्व पती में आपका इपिक संख्या था उसको अस्थानमत्र करके नए पते पर उस इपिक को उस मतदात यहां लिखना होगा यहां पर आप जहां पर नया जगा पर रहे हैं उसका मकान संक्या लिख दें उस गली महले का नाम लिख दें उस गौं का नाम लिख दें उस शहर का नाम लिख दें और सबंतित डागर का नाम लिख दें पीन कोड यहां पर दरज कर दें और जिस राज चापका है उस राज का नाम यहां पर लिख दे इस तरह से यह फॉर्म आपका फिल हो गया बाकिया प्रसक्रिप कर सकते हैं लेकिन हम सभी को जानेंगे चुंकि हमें इस फॉर्म को फिल करना है और सब तरीके से जानना है आप अगर आम आदमी है या बुथ लेबल ऑफ से कोगा देखें में अगर अपने का इसमें को नया पते पर और आप इपकी मांग कर रहे तो आपको नहें पते का सबूत के ना होगा और आपका अपना हो सकता है या आपके माता-पिता पती पत्नी या वियसकवालत कर देखें देखें हैं एनमों से किसी एक का भी हो सकता है तो कोई एक को आप इस पर्म के साथ के साथ सलंग कर दें देखें यहां सातर долларов आपका निवास take कॉंटे परमुक दस्तावेज है यह साथ मेंट को एक आपके पास हूं आप देखनें बहुत सारा यहां पर है इसमें से कोई एक भी आपको आध कार्ड बहुत असने मिल जाता है तो आप अधार काड दे कर भी काम चला सकते हैं अगर इन साथ में से कोई भी डॉक्मेंट आपके पास प्लब्द नहीं है तो आप यहां टिक ना करकर यह कोई अन्ड में और यहां यहां पर आप उस तस्तावेश का डिटेल्स लिख दें तो इस तरह से आपका फॉर्म फिल हो जाएगा और आपको नया तो यहां बहुत और लिए नाम को करें लिंग में घलती है तो इसैती करें तुटी करें तो इसे जनमतारी कि में रह गई है तो यहां टिक कर लें गलत है और फोटो गलत है फोटो सही नहीं है तो यहां टीक करें और अगर फोटो आपको सुधार करना है तो तो ही कि यहां पर प्शू प्रोटो अपना चिपका है और इंप टॉटो आपका पास्पोर्ट ऊयज now चाहिए रहें गीई फोटो होना चाहिए और परड़ू की वह हुआउट सुष्थ सफेद सफेध होना चाहिए और सेलफी टैब का फोटो नहीं वह न चाहिए ऐसा फोटो जिसमें आपके चेहरे का दोनों किनारा दिखें आपकी आखें डिखें चसमा्ट ओपी वाला फोटो नहीं होना चाहिए इसा खाल खास ख्याल रखेंगे और फोटो तभी आप शिल्गाएंगे सब आप फोटो में परिवर्तन चाहते हैं आप देखें आप जिस की दिमांड कर रहे हैं तो उसका डिटेल्स आप यहां पर लिख देंगे कि आप यह सुधार चाहते हैं जो अप्यक्षित सुधार है आप यहां पर साफ साफों से इंकित कर दें इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे देखें क्या है जो आपने सुधार के लिए आवधन किया है चीजिन परविष्टियों के लिए उस परविष्टि के समर्थन में अभिसास दें और तो नया एकिक फिर से बनाकर दे दिया चाहेगा और उसमें साइसीजें सुधार कर ले जाएं अगर आपने आएसन किया हो कि बिना सब्सक्राइब मैंने आपको बताया था तिन नमबर में था आपका वोहाइड हो आपका इपीक हो गया हो या नष्ट it हो गया हो तो आपको निछ करना था और यहां पर आप कि यहां पर आपको सही से गपी निसान लगाना है अगर आपका इपिक हो गया है तो यहां टिक आउट करें देखलें यहां खो गया में टिक आउट करें अगर आपका इपिक के बाल अगनी या कोई प्राकृतिक आपदा का नश्ट हो गया हो तो यहां टिक करें या कटफट तो आप उसे वापस कर देंगे साथ में लेकिन अगर खो गया है या नश्ट हो गया है आपदा में तो आप उसके लिए प्रथम सुसना रिपोर्ट दर्ज कराएंगे और उस से रिपोर्ट की कोपी इस फॉर्म के साथ सलंगन कर बीयलो को देंगे तो फिर आपको नया एपिक मिल जाएगा देखें चौथा कंडिसन क्या था अगर आप दिव्यांग है और पहले से दर्ज नहीं है आपका डिटेल्स तो आप यहां पर चार नंबर में आए और आपने उपर में चार नंबर टिक करा होगा यहां चार नंबर में आप जिस परकार के दिव्यांग है वो यहां टिक करें या कोई और है दिव्यांगता हो तो यहां पर उसको लिखें और दिव्यांग का पर्शेंटेज प्रतिसक्त कितना है दिव्यांगता का उसको यहां पर दर्ज करें और साथ में अगर आप संबंधित परमान पत्र अगर सलगन कर रहें इस फॉर्म के साथ त उसके बाद आप जिस डेट को यह form को फिल कर रहे हैं कि उसके बाद अब hyalaya लों हैं तो आप आवेदक से ले और उसके बाद यहां बहुत होगी कि उन्होंने फर्म भरा है उसके कि आपफ हैं अफम स्क्रिकरति बात होता है यहां पर अभिस्व्कृति संख्या करेंगे तरिक यह आप लिखेंगे और उस आवेदक का नाम लिखेंगे जिन्हों 하 conflicts कर आ है उसके बार भी आपी एलो यहां पर सिंग्नेच्र करेंगे और इमें खैं prophecy नूमा से इसे कट करके और उस आवेदग को दे देंगे इस तरह से आपका परपत आठ भढ़ने की जो पूरी परकिरिया थी वो शंपन होती है और आप जिसके लिए भी आवेदग आपने करा होगा परपत राठ में वो चीजें सुधर कर या परिवर्तन होकर आप तक पहुंचाएंग माणंगी ये वीडियो आम जनके सासाथ बीलो के सहजों के बनाया गया था अगर कोई तूटी दिखे तो तूटी निराकरन के लिए या संदिह समन के लिए आप बीलो हैंडबूक आरो हैंडबूक या फिर संबंधित अधनियम को जाकर देख सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हूं